नमस्कार, मैं हूं वेदांत राठौर, आप देख रहे हैं न्यूज़ बाइस्कोप। दीपावली का त्यौहार आ रहा है, देश भर में उसकी तैयारियां शुरू हो गई हैं। दीपक से सजाकर लोग घरों को सजाकर दीपावली का त्यौहार मनाते हैं। पटाखे इस त्यौहार के मुख्य आकर्षण का केंद्र होते हैं। बच्चे से लेकर बड़े तक सभी पटाखों को फोड़ने में, उसे जलाने में बहुत दिलचस्पी रखते हैं। आइए आज हम जानेंगे मशहूर Dr.k.kkadam से कि क्या कुछ सावधानियां बरतने की जरूरत है पटाखे जलाते वक्त, और बच्चों को खासकर किन सावधानियों को से अवगत कराया जाए ताकि उन्हें कोई नुकसान ना पहुंचे। हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन धन्यवाद आपका, आपके चैनल का।
क्या क्या कुछ क्या कुछ सावधानियां बरतने की जरूरत है बच्चों को?
देखिए, पटाखों का त्योहार तो आ ही रहा है और बच्चे एक ऐसे जीव हैं और बड़े भी उनके साथ में बड़े घुल मिल जाते हैं और पटाखों चलाने के समय में बड़े भी खुश होते हैं, उससे ज़्यादा बच्चे खुश होते हैं। लेकिन थोड़ी सावधानी तो बरतनी जरूरी है इस पटाखे के मौसम में। तो बच्चों को, खासकर बच्चों अनजान रहते हैं, बच्चे कुछ जानकारी नहीं रहती कि इससे क्या हमारा नुकसान होगा। पटाखे को चलाते समय बच्चे पटाखों से दूर रहें, कम से कम तीन गज की दूरी तो वो मेंटेन रखें पटाखे चलाते समय। पटाखे में बहुत किस्म के पटाखे हैं, तो पहला हम कहना चाहेंगे कि बच्चों को ज्यादा आवाज वाले पटाखा ना दें। ज्यादा आवाज देने से बच्चे डर भी जाते हैं और प्लस ज्यादा आवाज वाले जो पटाखे हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, आलू बम और दिस बम दैट बम बोलते हैं, तो वो इतने साउंड वाले होते हैं कि उससे उनके कान को, कान के पर्दे को क्षति पहुंचती है। इसलिए कम से कम आवाज वाले बच्चों को पटाखे देने चाहिए अगर वो नहीं मानते हैं तो। दूसरी चीज है कि जो कि हार्मलेस चीज है, जो कि पटाखे नहीं है, जिसमें साउंड नहीं होती है, जैसे कि आम भाषा में हम लोग कहते हैं कि छुरछुरी दे दीजिए, फुलझड़ी दे दीजिए, ठीक है, वो बच्चे वो उसको भी जलाएंगे आराम से और उससे बहुत ज्यादा कुछ नुकसान होने को नहीं होता है। खासकर जब फुलझड़ी जलाएं तो बच्चे अपने आंखों से उस फुलझड़ी को दूर रखें और थोड़ी दूरी पर ही जलाएं। बाद बाकी जो बच्चों का जो साउंड प्रोड्यूसिंग पटाखे हैं ज्यादा, तो उसको देना से एकदम मना कीजिए। उसके बावजूद भी असावधानी बस, किसी कारण बस बच्चों के शरीर में क्या होता है, जो कपड़े रहते हैं बच्चों के, खासकर दिवाली के मौसम में बच्चे लोग भी बहुत ज़्यादा रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं, अच्छे दिखते भी हैं और पहनते भी हैं। तो हमारा कहना है कि बच्चों को आग से बचाने के लिए आग प्रतिरोधक जो हमारे पास कपड़े होते हैं, खासकर सूती के कपड़े, जो कॉटन कपड़े होते हैं, वो कपड़े बच्चों को पहनाएं, ठीक है। क्योंकि वो आर्टिफिशियल जो कपड़े रहते हैं, वो जब जलता है उसका सूत, सूत जलने से क्या होता है, वो मेल्ट होता है, उसमें और टेम्परेचर पैदा होता है, तो जो कि हार्म कर सकता है बच्चों को स्किन के लिए।
और पटाखों को एक नियमित तौर पर जलाएं ताकि उनसे उनको इस चीज से दिक्कत ना हो।
देखिए, बच्चे भी हैं तो पटाखों के प्रति बहुत ही उत्सुक रहते हैं और उनको हर पटाखे जलाने का एक जुनून रहता है। तो बच्चों को हार्मलेस पटाखे हम जैसा कहे कि आवाज कम से कम हो वो पटाखे दें, जो जलने वाले फुलझड़ी हैं उसको दे दें। और आजकल स्नेक भी आता है बच्चों के लिए, छोटा सा उसमें आग लगा दिए तो उसमें स्नेक जैसा आकृति निकलती है, तो वो सब हार्मलेस पटाखे हैं, तो उससे ज्यादा कुछ होने जाने को नहीं है। दूसरा चीज है, सबसे ज्यादा सावधानी बरतनी है आंखों के लिए, सबसे ज्यादा सावधानी, क्योंकि पटाखे जो हवा में उड़ते हैं या आवाज करते हैं तो उसका स्प्लिंटर वगैरह आंख में जाने का खतरा रहता है, तो उससे बहुत ज्यादा हार्म हो सकता है।
जैसा हम लोगों ने देखा कि क्या कुछ सावधानियां बरतने की जरूरत है बच्चों के साथ बड़ों को भी। हम डॉक्टर साहब एक सवाल और आपसे पूछना चाहेंगे कि क्या कुछ कैसे डॉक्टर्स की दीपावली इस बार कैसी हो रही है? कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं लेकिन उसके बावजूद भी दीपावली का त्यौहार आ चुका है, तो कैसी हो रही है डॉक्टर्स की दीपावली?
तो डॉक्टर्स की दीपावली तो बहुत ज्यादा इंडल्ज नहीं रहते हैं डॉक्टर साहब लोग। डॉक्टर साहब लोग इंडल्ज इसलिए भी नहीं रहते हैं कि अब इस उम्र में, चूंकि हमारा उम्र आप देख ही रहे हैं, हमारे उम्र में तो पटाखे चलाने का कोई शौक नहीं रह जाता है। शौक केवल एक ही रह जाता है कि जब पटाखों का त्योहार आए तो बच्चों के साथ बच्चों को पटाखे चलाते हुए देखना अच्छा लगता है, पटाखे अपने से चलाना अच्छा नहीं लगता है। ठीक है। दूसरी है, जहां तक कोरोना का सवाल है, तो भीड़ भाड़ से हम लोग घर से तो निकल नहीं रहे हैं दिवाली में। दिवाली के समय में आप दूसरे यहाँ जा करके भीड़ लगा करके पटाखे चलाएं, ऐसी भी परंपरा हम लोगों की नहीं रही है। तो अपने घरों में ही पटाखे चलाते हैं। तो कोरोना से बचाव का जो गाइडलाइन है, जो बेसिक गाइडलाइन है, उस गाइडलाइन को हम लोग मानते हुए, एज फॉर एग्जाम्पल कि हम लोग मास्क लगा लेंगे, बच्चों को भी लगा देंगे मास्क, थोड़ा तो बचाव उससे भी रहेगा, जो पटाखे चलेंगे तो उससे भी बचाव रहेगा। तो मास्क तो जरूर पहनना है। और भीड़ भाड़ तो घर में आमतौर पर नहीं होता है, और बाहर जा करके किसी के यहाँ गैदर हो करके दस बीस आदमी बैठ करके पटाखे जलाएंगे तो उससे थोड़ा बचना चाहिए, थोड़ा अवॉइड करना चाहिए।
सर, क्या मास्क उस तरह से प्रोटेक्ट करता है बच्चों को, वो जो चिंगारी निकलती है पटाखे से? तो मास्क
चिंगारी देखिए जस्ट एक पर्दा है, तो वो मास्क इसलिए लगाना है कि कोरोना का जहां तक सवाल है तो वो कोरोना से थोड़ा प्रोटेक्शन देगा मास्क जरूर, इसमें दो राय नहीं है। और थोड़ी चिंगारी अगर लग जाएगी तो डायरेक्ट स्किन को टच नहीं करेगा, वो मास्क पर ही रह जाएगा। ठीक है, तो उतना तो प्रोटेक्शन देगा ही मास्क। बाद बाकी बदन में कपड़े हैं उससे थोड़ा प्रोटेक्शन मिलता है, अगर जल भी जाए तो जैसा हमने बताया वैसा उपाय करना है।
तो जैसा कि हमने देखा कि कोरोना गाइडलाइंस का पालन करें और इस बार की दीपावली बहुत शुभ हो। कैमरा पर्सन संजय के साथ मैं वेदांत राठौर, बाइस्कोप, Ranchi.